मेरे अजीज दोस्तों को जिशान का प्यार भरा सलाम। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ chicken sixty five की रेसिपी जो बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मेरे स्टाइल में। सबसे पहले मैंने लिया है पाँच सौ ग्राम चिकन। अब मैं इसमें डालूंगा दो चम्मच अदरक लहसुन का फाइन पेस्ट, एक चम्मच डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च, ये स्वाद अनुसार मैं डाल रहा हूँ। तीन चम्मच डालेंगे चावलों का आटा, ये मार्केट में इजीली मिल जाता है। आधा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। दोस्तों अब मैं इसमें डालूंगा स्वाद अनुसार नमक, ये वैसे आधा चम्मच नमक है। नमक डालने के बाद अब मैं इसमें डालूंगा दो चम्मच कॉर्नफ्लोर यानी मक्के का आटा, एक नींबू डालूंगा और बहुत अच्छी तरह से स्क्वीज कर दूंगा। दोस्तों आपने अपने चैनल namak namkeen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। दोस्तों अब मैं बहुत अच्छी तरह से मिक्स करूंगा। हमें मिक्स बहुत सही से करना है ताकि ये मसाले आपस में मिक्स होकर चिकन पे सही से लग जाएं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मसाले आपस में मिक्स होकर चिकन पे सही से लग चुके हैं। अब मैं एक अंडा लूँगा और अंडे को चिकन पे डाल दूंगा। दोस्तों आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, मैं ऐसे न्यू इंटरेस्टिंग रेसिपी लेके आता रहता हूँ। अब अंडे को भी मिक्स कर लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि अंडा चिकन पे सही से लग चुका है। अब मैं इसको पंद्रह मिनट के लिए उठा के रख देता हूँ। मैंने गैस पे एक पैन चढ़ाया है। अब मैं इसमें डालूंगा फ्राई अकॉर्डिंग कुकिंग ऑयल। ये मस्टर्ड ऑयल है, आप चाहे तो कोई सा भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऑयल गर्म हो चुका है, फ्लेम को लो कर देंगे। अब मैं इसमें चिकन को फ्राई कर लेता हूँ। दोस्तों हमें चिकन के पीस अलग अलग डालना है। क्यों डालना है? हमने इसमें चावल का आटा डाला है, अगर हम इसको मिला के डालते हैं तो ये आपस में चिपक जाएंगे। दोस्तों हमें लो फ्लेम पे ही चिकन के पीस को फ्राई करना है। ऐसे करने से हमारे चिकन के पीस बहुत ही क्रंची क्रिस्पी बनेंगे और अंदर तक सही से फ्राई हो जाएंगे। दोस्तों पाँच मिनट हो चुके हैं फ्राई होते हुए। अब मैंने फ्लेम को हाई कर लिया है ताकि चिकन के पीस क्रिस्पी हो जाएं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि चिकन के पीस बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इनको पैन में से बाहर निकाल लेता हूं और बाकी के बचे हुए पीस ऐसी इसी तरह से मैं फ्राई कर लूँगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि चिकन की पीस कितनी अच्छी तरह से फ्राई हुए हैं, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए आगे का प्रोसेस चालू करते हैं। मैंने इसमें लगभग तीन से चार चम्मच कुकिंग ऑयल डाला है और अब मैं इसमें डालूंगा आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा को हल्का सा भून लेंगे और फ्लेम को लो ही रखेंगे। अब मैं इसमें डालूंगा आधा लहसुन, मैंने इनको बारीक करके चॉप कर लिया है, ये मैं डाल देता हूँ। हल्का सा भून लेंगे लहसुन को भी।
अब मैं इसमें डालूंगा लगभग सात लाल मिर्चें। ये आप चाहें तो अपने हिसाब से इसको कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगा हरी मिर्चें। ये लगभग छः से सात हरी मिर्चें हैं। मैंने इनको बीच में से खोल लिया है ताकि इसका फ्लेवर ग्रेवी में बहुत अच्छी तरह से आ जाए। दोस्तों अब मैं इसमें डालूंगा हमारा मेन फ्लेवर। मैं इसमें डालूंगा तीन चम्मच टमाटो केचप। फ्लेम को मैंने लो ही रखा है। टमाटो केचप डालने के बाद हल्का सा भून लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारी ग्रेवी बनकर तैयार है। अब मैं इसमें डालूंगा हमारा फ्राई किया हुआ चिकन और डालने के बाद अब मैं मिक्स कर लूँगा ताकि ग्रेवी चिकन पे सही से लग जाए। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा chicken 65 बनकर तैयार है। देखने में कितना अच्छा लग रहा है। Chicken 65 का टेस्ट नेक्स्ट लेवल करने के लिए अब मैं इसको दो मिनट के लिए ढक देता हूँ। दो मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि वाकई में नेक्स्ट लेवल का chicken 65 बनकर तैयार है। इसमें से वाकई में एक्सट्रीम लेवल की खुशबू निकल के आ रही है। चलिए दोस्तों आपको टेस्ट करके बताता हूं कि हमारा chicken 65 कैसा बना है। दोस्तों आप कमेंट ज़रूर कीजिए क्योंकि आपके कमेंट करने से हमें हौसला अफजाई होती है और हमें खुशी होती है कि आपको रेसिपी पसंद आई।
हमारा chicken sixty five बहुत ही टेस्टी बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।
दोस्तों आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने घर में और आसपास सफाई रखिए। मिलते हैं जल्द अगली न्यू रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।